सत्तर के दशक के जाने माने हीरो विनोत खन्ना ने कल आखरी सास ली उनके अंतिमसंसकार में बॉलिवोड के तमाम समकाली इन हस्तियों ने अपने उपस्तेती दर्ज कर आए लेकिन अंतिमसंसकार के बाद कुछ ऐसा हुआ जिससे रिशी कपूर काफी गुस्ते में नजर आए दरसल रिशी कपूर इस बेहत सीनियर अभीनेता के अंतिमसंसकार में ना पहुँचने वाले आजकल के सूपर स्टार से नाराज थे अक्टर विनोत खन्ना की गुरुवार को मुंबई के अस्पताल में कैंसर से मौत हो गई ऐसे में उनके जमाने के कई स्चार जैसे हेमा मालीनी, रिशी कपूर, रजनी कांथ और शत्रुगन सिनहा जैसे सितारों ने उनके निधन पर सोशल वीजिया पर दूख चताया था अमिताब बच्चन जिन्होंने एक्टर विनोत खन्ना के साथ कई फिल्मों में काम किया है उनके निधन की खबर सुनकर एक इंटरिव्यू बीच में ही छोड़कर उनके परिवार से मिलने चली गए लेकिन रिशी कपूर ने अपनी नाराजगी जाहिर करते हुए लिखा कि यह शर्मनाक है कि आज की जनरेशन का कोई भी कलाकार उनके अंतिम संसकार में शामिल नहीं हुआ जबकि उन्होंने कई स्चार्ज के साथ काम भी किया था रिशी कपूर इतने पर ही नहीं रुके उन्होंने एक और ट्वीट किया और लिखा ऐसा क्यों मुझे तयार रहना चाहिए कि जब मैं मरूंगा तो कोई मुझे कंधान नहीं देगा आज के इन सितारों के इस बरताव से मैं बेहत गुस्ते में हूँ रिशी कपूर ने अपने एक ट्वीट में प्रेंका चोपडा की पाटी का भी जिक्र किया उन्होंने लिखा कि कल प्रेंका चोपडा की पाटी में कहीं चमचे मिले लेकिन विनोत के अंतिम संसकार में कम ही लोग मिले ऐसे में रिशी कपूर ने यह भी बताया कि उनके बेटे रनबीर कपूर और उनकी पतनी नीतु सिंग देश में नहीं है इसलिए वह यहाँ नहीं पहुँच सके हैं तो रिश्यू कपूर आज कल के कलाकारों से बेहत नाराज हैं। उन्होंने नए कलाकारों के अंतिम संसकार में नहीं पहुंचने पर जम कर नाराज की जाहिर की। उनके स्ट्वीट से विनोत खन्ना के प्रती उनकी भावुकता स्ताफ नजर आती है। देखते रहेंगे लगे लगे लाएएगार्ण आती है।